नमस्कार मित्रों, मेरा नाम है नमन, आप देख रहे हैं androwide. तो यहाँ पे कुछ नए smartphones आने वाले हैं, लॉन्च किए जाने वाले हैं, जो कि मुझे काफी इंटरेस्टिंग लग रहे हैं और निश्चित तौर पे आपको भी इंटरेस्टिंग लग सकते हैं। वीडियो देखिए, आपको सब कुछ ज्ञात हो जाएगा। और यदि आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। अब कुछ लोग बोलते हैं कि भाई सब्सक्राइब को भी हिंदी में बोलिए, तो आप लोगों से कहना चाहूंगा कि भाई चैनल की सदस्यता अवश्य लें। और इस वीडियो में पसंद का लक्ष्य रहेगा पंद्रह सौ। वीडियो को पहले एक आवश्यक सूचना देना चाहूंगा, सब्सक्राइब वाला बोल चुका हूं, कुछ और बताना चाहूंगा आपको मैं। अब ये Flipkart की बीबीडी सेल आ रही है और Amazon की ग्रेट इंडियन फेस्टिवल सेल जो आती है वो आ रही है, मतलब डेट वेट अनाउंस हो चुकी हैं। और इस बार भी बहुत सारे तगड़े तगड़े smartphones लॉन्च किए जाएंगे, गैजेट्स और बहुत सारी चीजें लॉन्च की जाएंगी और बहुत सारी चीजें सेल पे आएंगी। किंतु आपसे मैं कहना चाहूंगा कि आप अपने पैसे जो हैं सही जगह लगाइएगा, सोच समझ कर लगाइए, ऐसी चीज खरीदिए जो कि आपके काम को आसान बनाए या असल में वो चीज आपके उपयोग की हो। मैं अपने अनुभव से आपको बता रहा हूँ कि ऐसी बहुत सारी चीजें मैं भी खरीद लेता हूँ कई बार जिसका मेरे जीवन में कोई विशेष उपयोग होता नहीं है। सूचना समाप्त हुई। सबसे पहला फोन जो कि मुझे इंटरेस्टिंग लगा, iqoo z5। अब ये चाइना में लॉन्च कर दिया गया है और इंडिया में भी भाई iQOO की तरफ से प्रमोट किया जा रहा है, बहुत जल्द आपको देखने को मिल सकता है। इस वाले में स्नैपड्रैगन सात सौ अठहत्तर जी दिया गया है और वन ट्वेंटी हर्ट्ज की आईपीएस एलसीडी डिस्प्ले आपको इस बार भी देखने को मिलेगी। अब अगर चाइनीज मूल्य के आधार पे इसे हम देखते हैं तो इंडिया में बाईस तेईस हजार रुपए के आसपास ये आ सकता है। तो आज के समय में ये स्नैपड्रैगन सात सौ अठहत्तर जी के साथ आने वाला सबसे सस्ता स्मार्टफोन बन सकता है, किंतु यहाँ पे आईपीएस एलसीडी फिर से आपको देखने को मिल सकती है, तो कुछ लोगों के लिए ये चीज डील ब्रेकर हो सकती है। बाकी कैमरा सेटअप पहले जैसा ही है, चौसठ आठ दो, और इस बार पांच हजार एमएच की बैटरी दी गई है। और हाँ, होल पंच कैमरा दिया गया है फ्रंट में। पिछली बार नॉच दी गई थी जो कि बहुत से लोगों को पसंद नहीं आई थी, मुझे भी। samsung galaxy m52, वैसे M42 भी आ रहा है, किंतु मैं ज्यादा उत्साहित हूं m52 smartphone के लिए जो कि M51 का उत्तराधिकारी होगा। जी हाँ, सक्सेसर। अब इस बार यहाँ पे सैमसंग ने थोड़ा सा परिवर्तन किया है, इसमें सात हजार एमएच की बजाय आपको पांच हजार एमएच की बैटरी देखने को मिल सकती है। डिस्प्ले में अपग्रेड दिया गया है, यहाँ पे वन ट्वेंटी हर्ट्ज की एमोलेड डिस्प्ले मिल जाएगी आपको। और सबसे बड़ा चेंज जो मुझे यहाँ पे लगा वो है स्नैपड्रैगन सात सौ अठहत्तर जी का होना, फाइव जी के साथ आएगा, किंतु सेवन थर्टी जी के ऊपर ये एक बड़ा अपग्रेड है। अब काफी लोगों के मन में ये सवाल होगा कि भाई पहले सात हजार एमएच की बैटरी थी, अब पांच हजार की मिल रही है, तो क्या हिसाब किताब होगा। तो देखिए, पांच हजार एमएच की बैटरी वन ट्वेंटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ एक दिन का बैटरी बैकअप बहुत आराम से दे देती है। और अगर फोन थोड़ा सा लाइट वेट, थोड़ा हल्का रहेगा तो शायद अच्छा ही रहेगा। वैसे ये फोन अट्ठाईस सितंबर को लॉन्च हो रहा है और पूरी उम्मीद है कि भाई तीस हजार रुपए से कम में ये लॉन्च किया जाएगा। कुछ ऑफर ऑफर लगा के अगर ये छब्बीस से सत्ताईस हजार रुपए में मिले तो भाई मजा ही आ जाएगा, क्योंकि कैमरा M51 के भी काफी बढ़िया थे इमेजेस के लिए और निश्चित तौर पे इसके कैमरा से भी मुझे काफी तगड़ी उम्मीदें हैं। क्या आपको भी हैं? टिप्पणी करके अवश्य बताइए। और यहाँ पे दो मेगापिक्सल वाले कोई भी लो रेजोल्यूशन कैमरा आपको देखने को नहीं मिलेंगे, तो ये अच्छी बात है, किंतु डिब्बे के अंदर आपको पंद्रह वोल्ट का फास्ट चार्जर देखने को मिल सकता है, ये चिंताजनक बात है। अगला नंबर है मोटो एज ट्वेंटी प्रो का। अब एज ट्वेंटी सीरीज के लाइनअप को भारत में शायद ये कंप्लीट करेगा, क्योंकि S twenty fusion already launch हो चुका है, मैं प्रयोग भी कर रहा हूँ, इसका रिव्यू भी दे चुका हूँ। काफी बढ़िया फोन लगा मुझे, किंतु बस कैमरा के मामले में पीछे रह जाता है। बहुत अजीब सी लग रही है, मतलब ऐसे दाढ़ी वाड़ी, स्किन टोन, बाकी डिस्प्ले, बैटरी, परफॉर्मेंस और साफ सुथरे सॉफ्टवेयर का अनुभव आपको प्राप्त होता है इसमें 5G के साथ। और जो इनका S20 था जो कि सात सौ अठहत्तर जी के साथ आता था तीस हजार रुपए में, उसे मैं अभी तक टेस्ट नहीं कर पाया हूँ। कोशिश करूंगा जल्दी उसे भी टेस्ट करके उसके वीडियोस भी आपको दूं। उसमें वन फोर्टी फोर हर्ट्ज का डिस्प्ले मिल जाता है और इसी तरह से S20 Pro में भी आपको वन फोर्टी फोर हर्ट्ज की ओलेड डिस्प्ले मिल जाएगी, साथ में स्नैपड्रैगन आठ सौ सत्तर मिलेगा। अब ये वाला फोन चालीस हजार रुपए के आसपास आ सकता है और चालीस हजार में अगर जाता है तो वहां पे प्रतिस्पर्धा करने के लिए OnePlus nine R, iQOO seven legend और Realme G T five G उपस्थित हैं पहले से। अब सबसे रोमांचक ये रहेगा कि भाई S20 Pro का जो कैमरा है वो किस तरह से परफॉर्म करता है, क्योंकि सॉफ्टवेयर डिवीजन में तो काफी बढ़िया है, नीट एंड क्लीन एक्सपीरियंस आपको मिल जाएगा, किंतु कैमरा को टेस्ट करने की आवश्यकता जरूर पड़ेगी। किंतु मोटो ने इस बार इस सीरीज के साथ थोड़ा सा अच्छा कार्य किया है मेरी नजरों में, ऐसा मुझे लगता है। अब अगला क्रम है वीवो के X70 series का। ये सीरीज 30 सितंबर को लॉन्च की जा रही है भारत में। अब फिर से ये वाले फोन जो X60 series थी इनकी, उसी तरह कैमरा के काफी तगड़े फीचर्स लेके आएगी। जैसे हमने वीवो के X60, X60 Pro, X60 Pro Plus में देखा था कि भाई कैमरा हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों का काफी बढ़िया सामंजस्य प्रस्तुत किया गया था हमारे सामने। और मुझे vivo x60 को उपयोग करने का अवसर प्राप्त हुआ था, मैंने उसे उपयोग किया था। ओवरऑल मुझे बहुत बढ़िया फोन लगा था, कैमरा काफी बढ़िया थे, टेली फोटो जूम लेंस भी मिल जाता था, अल्ट्रा वाइड सेंसर भी हाई रेजोल्यूशन दिया गया था, कोई भी ऐसे लो रेजोल्यूशन कैमरा नहीं दिया गया था उसमें भी। और इस बार भी X70 series में भी आपको कोई भी लो रेजोल्यूशन कैमरा देखने को नहीं मिलेगा। साथ में प्रो और प्रो प्लस में आपको वही गिम्बल टेक्नोलॉजी भी देखने को मिल जाएगी। किंतु यहाँ पे प्रोसेसर में इस बार थोड़ा सा ऊपर नीचे चीजें आपको देखने को मिल सकती हैं। X70 में आपको डायमेंसिटी 1200 देखने को मिल सकता है, जो कि दैनिक जीवन में काफी अच्छा कार्य करता है, काफी अच्छे से टेस्ट किया है मैंने उसे कई smartphones में। किंतु पिछली बार स्नैपड्रैगन 870 था, इस बार डायमेंसिटी 1200 है। ऐसे लोगों का ट्रस्ट थोड़ा स्नैपड्रैगन की तरफ ज्यादा है जितना मैंने नोटिस किया है ऑनलाइन दुनिया में। तो देखते हैं कि वीवो ने किस लिए एग्जैक्टली डायमेंसिटी 1200 को चुना इस बार, शायद लॉन्च इवेंट में ये लोग बता दें। किंतु इतना कहना चाहूंगा कि डायमेंसिटी 1200 से मुझे कोई खास परेशानी नहीं है। बाकी डिजाइन हो गया, बिल्ड हो गया, ये सब चीजें तो वीवो अच्छी रखता ही है। अब Mi 11 Lite NE 5G भी आ रहा है। Mi 11 Lite का जो 4G variant है मेरे पास है, पीछे रखा हुआ है, वैसे उसे मैं बेच भी रहा हूं, तो यदि आपको चाहिए तो आप मुझे ट्विटर पे डीएम कर सकते हैं। 29 सितंबर को ये फोन लॉन्च किया जा रहा है। सब कुछ संभवतः सामान ही मिलेगा आपको जो 4G variant था उसके। इसमें मुझे बस दो चीजें नई लगी। पहला कि स्नैपड्रैगन सात सौ अठहत्तर जी इसमें भी आपको मिल जाता है 5G के साथ, और दूसरा इसमें नेटफ्लिक्स में आप डॉल्बी विजन वीडियोस का आनंद ले सकते हैं। Xiaomi ने ऑफिशियली इसे कंफर्म किया है। तो एंड्रॉइड में बहुत ही लिमिटेड smartphones हैं जो कि नेटफ्लिक्स में डॉल्बी विजन वीडियोस को सपोर्ट करते हैं, तो ये उनमें से एक रहेगा। बाकी ये फोन भी काफी लाइट, काफी स्लिम रहेगा, किंतु जैसे मैंने mi 11 lite के टाइम पे आपको बताया था, फोन स्लिम भी है, लाइट वेट भी है, देखने सुनने में काफी तगड़ा लगता है, आकर्षक लगता है, बट थोड़ा चौड़ा होने की वजह से बहुत ज्यादा हैंडी और बहुत ज्यादा कंफर्टेबल नहीं लगता मतलब हाथों में। ये बस मैंने आपको अपना व्यक्तिगत अनुभव बताया है। 90 हर्ट्ज की AMOLED display, triple rear camera, यही सब होगा इसमें भी। और यदि इसे Xiaomi पच्चीस छब्बीस हजार रुपए के आसपास रखता है तो एक अलग प्रकार की प्रतिस्पर्धा अवश्य दे सकता है बाकी फोन्स को। हालांकि तीस हजार रुपए के मूल्य श्रेणी में आज के टाइम पे डायमेंसिटी 1200 और स्नैपड्रैगन सात सौ अठहत्तर जी का काफी तगड़ा दबदबा चल रहा है। और जितना मैंने परीक्षण किया है उसके आधार पर बोल सकता हूँ कि डायमेंसिटी 1200 और स्नैपड्रैगन सात सौ अठहत्तर जी दोनों ही काफी स्टेबल, काफी कैपेबल चिपसेट हैं। वैसे इनके अलावा भी काफी सारे smartphones लॉन्च किए जाएंगे, किंतु इन smartphones में मेरा एक व्यक्तिगत रुझान है, मतलब मैं चाहता हूं कि इन्हें टेस्ट करूं, तो जैसे ही सेल वेल पे आते हैं तो मैं परचेस करूंगा और आपके लिए रिव्यू लाने का पूरा प्रयत्न करूंगा, जैसे कि हमेशा करता आया हूं। और आपसे मुझे बदले में बस आपका सब्सक्रिप्शन चाहिए कि भाई आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें, और कुछ भी कमी यदि आपको वीडियोज में लगती है तो वो भी आप मुझसे बता दें, ताकि मैं इन चीजों को थोड़ा और बेहतर कर सकूं आपके लिए। आपका फीडबैक बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है मेरे लिए। तो बस मित्रों, आज की वीडियो में फिलहाल यही था और मैं मिलता हूं आपसे किसी अगली वीडियो में। नमस्कार।